जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, Kashmir Files का जब से अनाउंसमेंट हुआ है तभी से उसको लेकर जो बातें चल रही हैं वो बातें, मतलब आप देखोगे कि जो भी मीडिया संस्थान जो भी हैं उनमें नेगेटिविटी की बातें चल रही हैं। मतलब ये एक प्रोपेगेंडा मूवी है, एनडीटीवी ने ट्रेलर के आने के पहले ही कह दिया था। वहीं जब विधु विनोद चोपड़ा की शिकारा रिलीज होने वाली थी तो जितने भी मीडिया ग्रुप्स हैं और जितने भी बड़े प्रतिष्ठित मीडिया संस्थान हैं बॉलीवुड से जुड़े हुए, वो सभी इस मूवी को लगातार प्रमोट करने में लगे हुए थे। लेकिन शिकारा को देखने के बाद वो सभी उम्मीदें टूट गई थी, क्योंकि शिकारा में जो चीज़ उम्मीद की जा रही थी दिखाई जाएगी, उसके ठीक उलट उसमें कुछ ऐसी चीज़ें दिखाई गई थी जो कि आपको एक समझौता करने के लिए कहते हैं, आपको एक बात मानने के लिए कहते हैं और ये बताते हैं कि भाई जो हो गया सो हो गया, उसको भूल जाओ। अब यहाँ पर ये कहना मतलब ये नहीं है कि आपको बदला लेना किसी चीज़ का जाकर, लेकिन जो चीज़ हुई है उसको एड्रेस करना ज़रूरी है। उसको आप छुपा नहीं सकते और उसको आप किसी भी एजेंडे के तहत दबा नहीं सकते। Kashmir Files में ऑब्वियस ही बात है कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही सच्चाई दिखाई गई है, जैसे कि इसके रिव्यूज़ सामने आना शुरू हुए हैं, क्योंकि जम्मू कश्मीर में इसको लेकर कुछ स्क्रीनिंग्स कर दी गई हैं, तो वहाँ से जो रिएक्शंस निकल कर सामने आ रहे हैं वो बता ही रहे हैं कि भाई इस मूवी में क्या कुछ होने वाला है और किस तरीके से आपको इस मूवी में कंटेंट देखने के लिए मिलने वाला है। वहीं कुछ एक जगहों पर इसके खिलाफ पीआईएल भी दाखिल की जा रही है कि इस मूवी से भाई मुसलमानों की भावनाओं को आहत किया जाने वाला है, ईरान से संबंध खराब हो सकते हैं, ऐसे भी दावे किए जा रहे हैं। तो दावों की यहाँ पर कमी नहीं है, लेकिन विवेक रंजन अग्निहोत्री ने साफ तौर पर अपने इंटरव्यूज़ में कहा है कि जो भी व्यक्ति को जिस भी तथ्य से, जिस भी सीन से, जिस भी डायलॉग से परेशानी है, वो उसको लेकर उनके सामने आए और वो तथ्यों के साथ प्रूव करके दिखाएंगे, सिद्ध करके दिखाएंगे कि ये चीज़ वहाँ हुई थी। और जब मूवी के बारे में कहा ही जा रहा है कि सच्ची घटनाओं से प्रेरित है, तो वो सच्ची घटना तो सच्ची होती है, उसमें कुछ झूठ तो होता नहीं है। अब अगर हाँ, अगर इस सच से किसी को परेशानी हो सकती है तो एक बात और है, ग्यारह मार्च को ये मूवी रिलीज़ होने जा रही है और Twitter के ऊपर लगातार इस चीज़ को लेकर अब बात फैलाई जा रही है कि भाई अधिक से अधिक नंबरों में इस मूवी को देखा जाए, क्योंकि जाहिर सी बात है इस मूवी को वैसा प्रमोशन नहीं मिलेगा जैसा कि बाकी मूवीज़ को मिलता है, बाकी स्टार्स करते हैं, वैसा प्रमोशन इसको नहीं मिलने वाला है। इन सभी चीज़ों के बीच में मेगा अपडेट का एक ट्वीट निकलकर सामने, जिसमें उन्होंने कहा था कि Kapil Sharma refuse to call Vivek Agnihotri on the Kapil Sharma show for the promotion of their upcoming movie the Kashmir Files. I request each and everyone to retweet this and ask everyone to go and watch the Kashmir Files in the theatres near you on eleventh March. ये मेगा अपडेट्स ने जानकारी दी। उन्होंने इसके साथ एक और ट्वीट साझा करते हुए लिखा था विवेक रंजन अग्निहोत्री का, जिसमें कि विवेक रंजन अग्निहोत्री लिखते हैं they refuse to call us on their show because we don't have big commercial star. मतलब क्योंकि कोई कमर्शियल स्टार नहीं है इसलिए इसमें बुलाया नहीं। दरअसल एक यूज़र के जवाब, एक Twitter यूज़र को जवाब देते हुए उन्होंने लिखा था कि love to see promo of this film at your show Kashmir Files Vivek Agnihotri. इन्होंने Kapil Sharma को भी टैग किया था। तो यहाँ पर एक और जो बात निकल कर सामने आई कि आप देखिए Kapil Sharma Show जो कि काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय है, हालांकि मैं उसको इतना ज़्यादा पसंद नहीं करता हूँ क्योंकि वहाँ पर भी कुछ ज़्यादा ही कुछ ऐसी बातें चलती हैं जो कि बिना सिर पैर की होती हैं। लेकिन अब अगर इन ट्वीट्स की बात को माने जो कि मेगा अपडेट ने किया है, विवेक रंजन अग्निहोत्री ने किया है, इन ट्वीट्स की बात को माने तो इसमें साफ तौर पर यही कहा गया है कि भाई Kapil Sharma ने इस शो में इनको बुलाने से कर दिया था मना। अब इसके ऊपर Twitter के ऊपर किस प्रकार से लोगों के रिएक्शन सामने आ रहा है, हम तो सिर्फ वो रिएक्शन देख लेते हैं, जिससे कि एक बात पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी कि पब्लिक का सेंटिमेंट इस समय Kashmir Files को लेकर क्या है और ये जो पूरी बात सामने आई Kapil Sharma के शो को लेकर, उसको लेकर भी उनकी क्या राय है।
ये वो ट्वीट था विवेक रंजन अग्निहोत्री का जो कि उन्होंने किया था कि उन लोगों ने हमको बुलाने से मना कर दिया क्योंकि इसमें कोई भी बगैर बड़ा कमर्शियल स्टार नहीं था। साथ ही साथ उन्होंने फैक्ट भी लिखा था। अब इसी के ऊपर हम पब्लिक का रिएक्शन भी देख लेते हैं। सबसे पहले आशीष लिखते हैं, it's not about the star but something else. They have called web series actors like Jim Sarbh for Rocket Boys. Not everyone knows who are stars who are compare Jim Sarbh to like of Anupam Kher, Pallavi Joshi, Mithun da etcetera. मतलब जब जिम सरब को बुलाया जा सकता है तो फिर अनुपम खेर और मिथुन चक्रवर्ती तो उससे कई बड़े सितारे हैं, सीधी सी बात है। अनुराग लिखते हैं, let's not demean someone's hard work. He called Rocket Boys team only because it was product produced by Sony. Rocket Boys is unique show but India's greatest scientist minus any abuses और violences. Vivek Agnihotri sir exposes urban Naxals while Kapil Sharma supports fake farmer protest. यहाँ पर दोनों तरह की बातें इन्होंने क्लियर करी है कि इसको डीमीन नहीं करना चाहिए। आचार्य लिखते हैं, if you are no glamorous Switzerland scene and don't have so called big stars, tag your nobody, then have a then have a gang and they want everyone in the industry should follow them, but they forgot those time have gone and this is new India. Kashmir Files will be a great hit and nation indebted to you Vivek ji. देखिए, जब ताशकंद फाइल्स रिलीज हुई थी उस समय विवेक रंजन अग्निहोत्री भी इतना बड़ा नाम नहीं थे, लोग जानते थे लेकिन ये नहीं जानते थे कि उस मूवी में क्या कुछ होगा। ताशकंद फाइल्स रिलीज हुई, वो मूवी थिएटर्स में उसने कैसा भी काम किया हो, लेकिन एक बात तो है कि उसको क्रिटिकली अक्लेम किया गया था, पब्लिक ने उसको पसंद किया था, जिन्होंने भी उसको जाकर देखा उन्होंने वर्ल्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी के बाद ही उस मूवी को जाकर देखा था और उस मूवी में वाकई में काफ़ी अच्छे से फैक्ट्स को प्रेजेंट किया गया था। और यही कारण है कि Kashmir Files को लेकर भी लोगों के बीच में एक क्यूरियोसिटी बनी हुई है कि भाई क्या देखने को मिल सकता है। नमामि लिखते हैं, Kapil Sharma sir, it's really disappointing to not see Kashmir Files cast on your show. This movie deserves much more promotion and viewers hope you will understand why this is not just a movie, it's a truth which should be known to every single person. अब यही सच की जो बात चल रही है, इस सच को ही तो कहीं ना कहीं दबाने की कोशिश हो रही है कि भैया ये सच सामने आ जाएगा तो कई लोगों को बुरा लग जाएगा। और देखिए इसीलिए पीआईएल भी लगातार दाखिल हो रही है। जानवी लिखती हैं, they are still living in the past, they still need a star to make their show worthwhile. You your show makes the watching worthwhile, why would they call you, they know they are no match. यहाँ पर मैच की बात हो रही है। Don't worry about the joker, he is just a passing phase of the industry. You have a strong content and the film is going to be a super duper hit. I will watch it with my entire family in a theater. I just loved your name Buddha in a traffic jam. Absolutely brilliant. मतलब यहाँ पर किस तरीके से लोगों ने फंसा दिया उसको लेकर एक ये कटाक्ष था। विवेक लिखते हैं, not sure about that, the show has seen many episodes with actors who can not boast of star status, at least as of now. The reason could be something else, external influence by individuals or groups keen to keep the movie viewership to a minimum. Kapil Sharma, we want Kashmir Files. दरअसल देखिए, कुछ समय पहले Vivek Agnihotri जी ने एक वीडियो और रिलीज़ किया जिसमें वीडियो में उन्होंने कुछ ऐसे तत्वों की बात करी थी बॉलीवुड के जो कि अच्छी मूवीज़ को सामने नहीं आने देते हैं और जो लोग उनके हिसाब से नहीं चलते हैं उनको भी दबा दिया जाता है। कुछ ऐसे एक्टर्स की बात करी थी।
कहीं ना कहीं उसको भी लिया जाता है। अनुपम लिखते हैं that show doesn't deserve you and team Kashmir Files. Yes bro, even all known film critics are keeping themselves away from the Kashmir Files. That shows the reality of Bollywood. वाकई में इसको लेकर कोई जिक्र नहीं हो रहा है, कोई कुछ हल्ला नहीं कर रहा है, कोई कुछ बात नहीं कर रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं सभी जानते हैं कि इसके बारे में हल्का फुल्का भी अगर उन्होंने बोल दिया तो कहीं ना कहीं उनके आकाओं को बुरा लग जाएगा, और फिर आकाओं को बुरा लगेगा तो फिर आप तो जानते ही हो क्या होगा। Um, इसके अगले ट्वीट में लिखा है, it is sad but for all its worth it isn't because T K F the Kashmir Files doesn't have big stars, it can't be. Kapil has done a number of shows with actors much smaller in status than Mister Kher. Behind the scene pressure rule as as we all know way too well. Nonetheless the Kashmir Files is a tsunami they can't stop. Actually आपको ज़रूरत भी नहीं है, आपकी फिल्म को हम साधारण लोग ही हिट करवा देंगे। तो इस तरीके से पब्लिक जो है इनको, मतलब इनकी मूवी को जो भी चल चीज़ चल रही है, इसके इर्द गिर्द जो भी एक फियास्को चल रहा है उसको लेकर पब्लिक इस तरीके से रिएक्ट कर रही है। और मुझे नहीं लगता कि इस मूवी को कहीं ना कहीं इस प्रमोशन की भी ज़रूरत पड़नी है, क्योंकि वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी बहुत अच्छे से हो रही है इसकी। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।